Hello guys, welcome to CONSTANCE MIND। मैं हूं दीपक एंड आज हम बात करेंगे एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से जो कि पंजाब से नोटिफिकेशन है और ये पीएचडी का न्यू नोटिफिकेशन है सत्र 2023 के लिए और यहाँ की जो लास्ट डेट है वो 12 जनवरी तक है। आप जल्द से जल्द यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर arts, science, engineering and commerce के भी डिसिप्लिन्स अवेलेबल हैं। टोटल 26 डिसिप्लिन्स हैं जिसमें कि entrance exam and direct interview दोनों मोड्स अवेलेबल हैं। जो नेट जेआरएफ वाले कैंडिडेट होंगे या गेट या फिर स्लेट वाले, ये सारे कैंडिडेट्स एग्जाम्प्ट होंगे एंट्रेंस एग्जाम से, इन्हें डायरेक्ट इंटरव्यू देना होगा। बट अप्लाई सभी को करना है। ओनली पीजी वाले भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, उनका एंट्रेंस एग्जाम होगा। सारी इन्फॉर्मेशन को डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट है और कौन सी यूनिवर्सिटी है, ये है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी, जिसे आप GNDU कहेंगे। ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, नैक से ए ग्रेड इसे प्राप्त है। ये पंजाब में है, अमृतसर, ठीक है, अमृतसर पंजाब में है। तो यहाँ पर आप देखेंगे लेफ्ट साइड में ये ब्लिंक हो रहा है, PhD December 2022 regular and foreign NRI students. ये पीएचडी का नोटिफिकेशन है। सत्र 2023 में ये नोटिफिकेशन भले ही आ रहा है, लेकिन ये दिसंबर 2022 का नोटिफिकेशन है। तो इसमें 22 तक के जितने भी कैंडिडेट होंगे जो अपना पीजी कंप्लीट कर रहे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसको नोटिफिकेशन आपको दिखाते हैं और यहीं से आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। तो सारा कुछ डिटेल देखिएगा। दोस्तों अगर आपको पीडीएफ चाहिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप लेना चाहते हैं तो जाकर एक बार visit करके देखें ज़रूर। वहाँ पर आपका सब्जेक्ट एंड Research Methodology दोनों अवेलेबल है। साथ में वहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी हैं, उस पर आप कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। और अगर आपको पीडीएफ हमें भेजना है तो उसी नंबर पर आप व्हाट्सएप पर पीडीएफ भेज भी सकते हैं, अगर आपके पास ऐसा कोई पीडीएफ है एंट्रेंस एग्जाम का जो और लोगों के काम आ सके, ठीक है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं नोटिफिकेशन PhD एलिजिबिलिटी टेस्ट जनवरी 2023। ये पीएचडी एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है is not required for candidate with, मतलब कि जो भी कैंडिडेट UGC-NET या UGC-CSIR JRF हैं, स्लेट हैं, गेट हैं या जीपीएटी हैं, आईसीएआर या इंस्पायर राजीव गांधी फेलोशिप अवार्डी या टीचर फेलोशिप अवार्डी हैं, ये ये जो डायरेक्ट फेलोशिप किसी प्रकार की होल्ड कर रहे हैं, या फिर जिन्होंने एमफिल किया है GNDU से, अदर यूनिवर्सिटी के एमफिल होल्डर कैंडिडेट को एग्जेम्प्ट नहीं किया जाएगा। जो GNDU से एमफिल किए हैं वो, ये सभी candidate PhD eligibility test जो है इससे एग्जेम्प्ट होंगे, ठीक है। तो इनको ऑनलाइन अप्लाई करना है लेकिन एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं देना है, ठीक है। तो एडमिशन में वही चीज़ें फिर से दोहराई गई हैं एग्जाम्पशन के लिए। और यहाँ पर एलिजिबिलिटी तथा क्वालिफिकेशंस 55% मार्क्स आपका होना चाहिए मास्टर डिग्री में, और अगर आपका इसके इक्विवेलेंट CGPA है तो भी चलेगा। 50% मार्क्स है SC ST OBC के लिए, उन्हें 5% की छूट भी मिल रही है। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट नोट है कि those candidate who have pass their qualifying examination master under distance education mode, मतलब कि जो ODL mode होता है ना इग्नू का, उसके अंतर्गत, तो इन सभी के लिए यहाँ पर कहा गया है कि जो भी कैंडिडेट इस तरह से अपना मास्टर्स कंप्लीट किए हैं, if any candidate gets admitted without checking the equivalency of their previous qualification and is subsequently found ineligible, then the concerned candidate and the concerned department will be responsible for all consequences arising therefrom. तो सारा कुछ अगर आप किसी यूनिवर्सिटी से किए हैं ऑनलाइन या डिस्टेंस मोड में, तो ये लोग तभी एलिजिबल होंगे जब आप UGC से अप्रूव्ड संस्थान से किए हों। ठीक है, पीएचडी एलिजिबिलिटी टेस्ट कैसे होगा? तो ये जो टेस्ट है ये आपका होगा गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर में, और इसी यूनिवर्सिटी के द्वारा ये कंडक्ट किया जाएगा। यहाँ पर पचपन परसेंट मार्क्स जो है वो फिक्स्ड है क्वालिफाइंग करने के लिए। अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो पचपन परसेंट मार्क्स आपको लाना होगा, fifty percent marks S C S T O B C को लाना होगा, तभी आप इंटरव्यू में आगे जाएंगे। ये एक क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन होगा और जो आपका मेरिट होगा एडमिशन का वो इंटरव्यू तथा एकेडमिक वेटेज के आधार पर मिलेगा। जो ये पीएचडी एलिजिबिलिटी टेस्ट है इसकी वैलिडिटी दो साल की होती है। अगर अभी पिछली बार दो साल के अंदर में किसी ने दिया होगा तो वो भी इसमें एलिजिबल होगा। कोर्स वर्क से किसी को एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। यहाँ पर जो सिलेबस है एंट्रेंस एग्जाम का वो सब UGC-NET के सिलेबस के अकॉर्डिंग है, और जिस सब्जेक्ट में मान लीजिए UGC-NET नहीं होता है तो वो पीजी के सिलेबस के अकॉर्डिंग चलेगा। और क्वेश्चन पेपर कैसे आएगा तो दो पार्ट में यहाँ पर आएंगे। पार्ट वन में जो है पच्चीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा general awareness and mental ability से, और एक एक नंबर का होगा। जो पार्ट टू होगा वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा, इसमें आपको पचास objective type multiple choice question मिलेंगे। Each question carries one marks, मतलब एक एक नंबर के होंगे। और इसके बाद पांच आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन मिलेंगे, जिसमें कि पंद्रह रहेगा, पांच आपको करना रहेगा आउट ऑफ फिफ्टीन। ठीक है, ये जो शॉर्ट को आंसर वाले क्वेश्चन होंगे ये पाँच मार्क्स के एक क्वेश्चन होंगे। लास्ट डेट एप्लीकेशन की बारह जनवरी दो हज़ार तेईस है। पीएचडी एलिजिबिलिटी टेस्ट ये आपका कब होगा तो सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को आपका होगा ये gndu कैंपस में। और कब से होगा तो सुबह साढ़े दस से एक पी एम तक। और यहाँ पर काउंसलिंग आपकी चौबीस जनवरी दो हज़ार तेईस से होगी रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट में। तो यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट है जिसमें पीएचडी एलिजिबिलिटी टेस्ट कंडक्ट होगा वो और एग्जेम्प्ट वालों की दोनों की सब्जेक्ट लिस्ट अलग अलग है। तो जिसमें एलिजिबिलिटी टेस्ट कंडक्ट होगा वो है agriculture, apparel and technology, biotechnology, botany, environment, chemistry, computer engineering and technology, electronics technology, food science and technology, Hindi है, human genetics, law, molecular biology and biochemistry, pharmaceutical science है, physical education, physics, planning, sports science and medicine है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है। अब जो भी candidate NET, J R F, SLET, GATE, G P A T, I C A R, Inspire, Rajiv Gandhi fellowship वगैरह वगैरह जो भी कैंडिडेट हैं, ये सभी जो एग्जेम्प्टेड कैंडिडेट हैं, इनका जो है डिपार्टमेंट ये ये है agriculture, apparel and technology, biotechnology and botany, environment, chemistry, computer engineering and technology, computer science. फिर उसके बाद इकोनॉमिक्स, electronic technology, food science technology, Guru Nanak studies, Hindi, human genetics, law, mechanical engineering and microbiology, molecular biology and biochemistry, music, pharmaceutical science, physical education, physics, planning, political science, school of Punjabi studies, sports science and medicine, university business school. तो ये 26 टोटल हैं और इसमें से सारे इस ऊपर वाले में मैच करते हैं, बट ऊपर वाला सारा जो है वो नीचे मैच नहीं करेगा। MPhil candidate from other universities are not exempted from PhD eligibility test and the अगर आपको इसकी टोटल ब्रॉड एलिजिबिलिटी वगैरह सब कुछ देखना है तो उसके लिए ऑर्डिनेंस आपको G N D U dot A C dot in university link से डाउनलोड कर लेना चाहिए, वहाँ पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो ये आप देख सकते हैं ये जी एन डी यू का कैंपस है और इस तरह से इसकी पूरी वहाँ की जो फैकल्टीज़ हैं वो आपको मिलेंगी। यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी तो नहीं दी गई है, लेकिन एप्लीकेशन फ़ी जो है वो अगर साइट पर आप देखेंगे या एप्लीकेशन करेंगे तो पता चल जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी आपकी जो है 1000 से 1500 के बीच में रहेगा जनरल का, और O B C S C S T का थोड़ा डाउन रहता है। तो अब बात आती है कि आप अप्लाई कैसे करेंगे यहाँ पर। तो अप्लाई करने के लिए यहीं click here for admission PhD दिसंबर 2022 यहीं पर क्लिक कर दीजिएगा तो आप आ जाएंगे यहाँ पर इंपॉर्टेंट नोटिस पे। और यहाँ पर सबसे पहले आपको जनरेट स्टूडेंट आईडी यहीं पर क्लिक करना है और अपनी स्टूडेंट आईडी जनरेट करनी है एंड फिर आपको लॉगिन पर क्रिएट करना है। और लॉगिन जब आप करेंगे, लॉगिन करने के बाद आपको पहले बेसिक डिटेल्स स्टेप थर्ड में बेसिक डिटेल फिल करनी होगी। उसके बाद आपको अपनी एकेडमिक डिटेल्स वगैरह फिल करनी होगी और फिर उसके बाद कोर्स का रजिस्ट्रेशन करना होगा। After registration of your course आपको पेमेंट करनी होगी, तो रजिस्ट्रेशन फ़ी पेमेंट होगा और इसके बाद जो है आपका जो है टोटल ये एप्लीकेशन कंप्लीट होगा। और इसी के बाद after successful course registration the candidate has to fill his choice, तो ये आपको चॉइस फिलिंग होगी। फिर आप स्टेप 8 में प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म हो जाएगा आपका और फिर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, वो एकदम नाइन्थ स्टेप में रहेगा। और इसी तरह से आपका ये टोटल एप्लीकेशन कंप्लीट होगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया जा रहा है, आप वहाँ से देख लीजिएगा। किसी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी हम मिलते हैं आपको, अभी 2-3 नोटिस और हैं, उसको सेपरेट वीडियो बनाकर ही आपको बताएंगे, ठीक है। तो thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।